नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे एक सीरीज के बारे में, नाम है 1000 Babies. आई है ये Disney-plus-Hotstar पे। मूलतः ये मलयालम सीरीज है, हिंदी में भी आप इसको देख सकते हैं। डायरेक्टर हैं नजीम कोया। दोस्तों Review की शुरुआत करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि वेब सीरीज़ और मूवीज़ के Review के साथ-साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। दोस्तों सबसे पहले तो ये कि इस सीरीज़ के नाम ने मुझे बहुत ज़्यादा प्रभावित किया और आकर्षित किया। इसका नाम unique है। दूसरा ये कि जिस तरह से यहाँ Neena Gupta की तस्वीरें आई थी तो वो भी एक बड़ा आकर्षण था कि मैं ये सीरीज़ देखूं। और इस सीरीज़ की जो कहानी है वो भी थोड़ी unique है, थोड़े अलग बेस पे बनी हुई है। यहाँ आप देखते हैं एक महिला को जो कि एक नर्स थी, अब रिटायर हो चुकी हैं, नाम है उनका सारा, और अपने युवा पुत्र के साथ वो रहती हैं। बस घर में दो ही लोग हैं। लेकिन सारा जो है वो मानसिक रूप से थोड़ा परेशान भी है, थोड़ा इल्यूजन में भी वो रहती है और वो दिन भर घर की दीवार पे कुछ न कुछ कुछ न कुछ लिखती रहती है मार्कर से। उसका बेटा एक लैब टेक्नीशियन है, लैब में काम करता है और अपनी माँ का ख्याल रखता है। लेकिन फिर सारा दो चिट्ठियाँ लिखती है और फिर एक बात वो अपने बेटे को बताती है। ये बात सुन करके बेटा अत्यंत क्रोध में आ जाता है, उसे कुर्सी से नीचे पटक देता है। सारा अस्पताल पहुंच जाती है और वहां वो एक पुलिस अधिकारी, एक वकील को बुलाती है और दो जो चिट्ठियां उन्होंने लिखी थी, सीलबंद चिट्ठियां, वो एक पुलिस को सौंप देती है और एक वकील को देती है कि जाकर के मजिस्ट्रेट को दे दे। और जब सारा की चिट्ठी खुलती है तो सब लोग हैरान रह जाते हैं, क्योंकि उसके अंदर एक गजब कन्फेशन था, लेकिन कुछ ऐसे राज थे इसमें कि अगर वो बाहर आ जाए तो तहलका मच जाए। और उसके बाद फिर पुलिस ने इस केस को दबा ही दिया एक तरह से। फिर कहानी आगे आती है 12 साल आगे, और यहाँ एक युवा अभिनेत्री का कत्ल हो जाता है। जब जांच शुरू होती है तो पता चलता है कि 12 साल पहले जो चिट्ठी लिखी गई, जो राज दफन कर दिया गया, उससे इस कत्ल का तार कहीं जुड़ रहा है और उसके बाद ये इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ती है। तो दोस्तों इस सीरीज की जो शुरुआत है वो बहुत अच्छे ढंग से है और शुरुआत में ही जो सारा का कैरेक्टर है वो बड़ा मिस्टीरियस लगता रहता है। उसके बाद मिस्ट्री और गहरी हो जाती है जब वो चिट्ठी लिखती है, जब हम देखते हैं कि जो बड़े अधिकारी हैं, जो मजिस्ट्रेट हैं, वो सब भी हैरान हो गए हैं। तो एक उत्सुकता हमारे मन में होती है कि ये जाने कि आखिर इस चिट्ठी में है क्या।
वो क्या ऐसा राज है जो अगर बाहर आ जाए तो हजारों लोगों की जिंदगियां तबाह हो सकती हैं। और फिर ये जो कहानी है तीसरे एपिसोड तक बहुत ही ज़्यादा इंगेजिंग है और बहुत ज़्यादा आपको बांध करके एक मिस्ट्री में रखती है। फिर तीसरे एपिसोड के बाद एक पुलिस इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है और कहानी का जो रुख है, कहानी की जो धारा है, वो एक सीरियल किलिंग की तरफ बढ़ जाती है और फिर सीरियल किलिंग की इन्वेस्टिगेशन आप देखते हैं जिसमें बाद में सारे राज भी खुलते हैं। तो दोस्तों यहाँ कहिए कि जो शुरू के तीन एपिसोड हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त है, लेकिन बाद के जो एपिसोड हैं उसमें आपको कुछ ढीलापन दिखता है, कुछ सुस्ती दिखती है और इन्वेस्टिगेशन हालांकि आगे बढ़ रही है, लेकिन जो इंगेजमेंट है वो थोड़ा कम हो जाता है, क्योंकि यहाँ बेमतलब की चीज़ें भी आपको बहुत दिखती है, रफ्तार भी कई बार स्लो दिखता है और कई बार मुझे ऐसा लगता है कि मतलब एक ही चीज़ को रिपीट कर दिया गया है, तो ये थोड़ा सा मुश्किल होता है देखने में। अब देखिए यहाँ साइकोलॉजी की भी बात है, यहाँ सीरियल किलिंग की भी बात है, तो इंटरेस्टिंग तो ये है, लेकिन अगर अपनी कमियों को ये थोड़ा सा कहिए कंट्रोल में रख पाते तो बहुत ही अच्छा लगता। अब इन्वेस्टिगेशन की बात देखिए कि यहाँ एक तरफ तो इन्वेस्टिगेशन डोर टू डोर हो रही है, तमाम चीज़ें हो रही है, पुलिस वाले मतलब ज़्यादातर चाय पीते हुए या सिगरेट पीते हुए विचार कर रहे हैं, और दूसरी तरफ ये इन्वेस्टिगेशन इतनी हाई फाई है कि मतलब पेपर को स्कैन करके स्क्रीन पे ही देखा जा रहा है। यहाँ दूसरी चीज़ें आपको दिखती हैं, जैसे ड्रग्स वाला एंगल है, उसमें भी लगता है कि बहुत बढ़ा चढ़ा करके दिखा दिया गया कि एक आदमी है बिल्कुल ही ब्रेकिंग बैड का प्रोफेसर बना हुआ है और घर में ही ड्रग्स बना ले रहा है। तो कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ खटकती ज़रूर हैं, लेकिन फिर भी ये सीरीज़ जो है वो देखने में ठीक है क्योंकि इसका Concept नया है जैसा मैंने कहा, और इन्वेस्टिगेशन वाला पार्ट ठीक है। हालांकि जो क्लाइमेक्स है वो भी आपको थोड़ा कमज़ोर दिखता है और यहाँ कहानी को पूरी तरह से ख़त्म नहीं किया गया है, यहाँ कहानी को दूसरे सीजन में ले जाने की भी तैयारी है, लेकिन वहाँ भी फिर एक गड़बड़ी सामने आ जाती है कि वहाँ हमको कई सारी डायरीज दिखती है। अब भाई जब सारा अपनी बातें डायरीज में लिख रही थी तो वो दीवार पे क्यों लिख रही थी, अब ये सवाल अचानक हमारे मन में आ जाता है। तो दोस्तों आप इस सीरीज़ को देखिए, आप कह सकते हैं कि ये थ्रिलिंग इन पार्ट्स है, इंगेजिंग इन पार्ट्स है, लेकिन Concept नया है तो आपको देखने में मज़ा आएगा। और यहाँ मुझे लगता है कि जो एपिसोड्स के नाम रखे गए हैं वो बड़े कमाल के रखे गए हैं, बहुत सोच समझ के। जैसा जो पहला एपिसोड है वो है प्रीक्वल, दूसरा एपिसोड है सीक्वल, और इस तरह से ही आगे जो नाम रखे गए हैं तो वो ज़रूर ही क्रिएटिव है। अदाकारी की बात करें तो Neena Gupta है यहाँ, ज़बरदस्त अदाकारी उन्होंने की है, एक अलग तरह का रोल है उनका, देख करके मज़ा आता है। Rahman है और दूसरे भी कलाकार हैं, सबने अपना अच्छे से काम किया है। बैकग्राउंड स्कोर अच्छा है, सिनेमेटोग्राफी अच्छी है, एडिटिंग का पार्ट ज़रूर ही कमज़ोर है। एडिटिंग अगर बहुत ही शार्प होती और एपिसोड थोड़े कम होते तो ये सीरीज़ और भी मज़ेदार हो सकती थी। तो दोस्तों मुझे लगता है कि ये सीरीज़ को जब मैं रेट करूं तो थोड़ा सा अपना दिल बड़ा रखते हुए रेट करूं, और इसीलिए जो मेरी रेटिंग है वो है पाँच में से तीन की। तो दोस्तों आज बस इतनी ही बात। आपको ये Review कैसा लगा मुझे Comment करके बताइएगा, और आपने अगर ये सीरीज़ देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।